अस्सलामुअलैकुम, मैं zulekha arafat Zulekha's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा restaurant style chicken salli boti. बहुत ही बढ़िया, मज़ेदार, ज़बरदस्त बनता है, आपके मुंह से छूटेगा नहीं इसका स्वाद, इंशाल्लाह ऐसी रेसिपी बनती है। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी chikan salli boti बनाते हैं, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल में। चलिए कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए अपने स्वाद अनुसार। इसमें डाल देते हैं कुछ गरम मसाले, एक तेज पत्ता, पाँच छः हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, पाँच छः काली मिर्च और पाँच छः लौंग। ये डाल दीजिए तेल के अंदर और तेल के अंदर तरतरा जाने दीजिए। जब अच्छे फ्लेवर्स निकल आए तो इसमें मैं डाल देती हूँ पाँच प्याज को मैंने छुंदा यानी कि बारीक काट कर डाला है। इसे डालकर बार बार चलाते हुए इस प्याज को फ्राई कर लीजिए। फास्ट आंच पर फ्राई कीजिएगा और बार बार चलाते रहिएगा। हमने तब तक फ्राई करना है जब तक बस इसका कलर जस्ट चेंज होना शुरू ही हो, तो वो जो कहते हैं ना एकदम पिंकिश टाइप होने लगे और आपको तेल ज़्यादा लगना दिखना चाहिए और प्याज कम दिखने लगे, बस वहाँ तक हमें ये प्याज को पकाना है। चलिए देख सकते हैं आप तेल ज़्यादा दिख रहा है और प्याज एकदम बस कलर शुरू ही हो रहा है चेंज होने का। तो यहाँ मैं डाल देती हूँ दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। फास्ट आंच पर इसे भी बार बार चलाते हुए भून लीजिए अदरक लहसुन के पेस्ट को। जब अदरक लहसुन का पेस्ट भून जाए तो दो मीडियम साइज के टमाटरों की मैंने प्यूरी कुछ नहीं मिक्सर जार के अंदर डाली और पेस्ट बना लीजिए ऐसे, और ये वाली प्यूरी डाल दीजिए और इसे भी डालकर तकरीबन तीन चार मिनट तक फ्राई कीजिए। आप चाहें तो चूल्हे को मीडियम आंच कर सकते हैं। इसी के दरमियान में मैं डाल देती हूँ नमक स्वाद अनुसार और आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी का पाउडर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। समझिए ना, तो तकरीबन मैंने ये जो टमाटर है ना इसे बार बार चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक भून लिया है। चलिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, अच्छे से टमाटर भुना गए हैं। तो सबसे पहले चूल्हे को कर दीजिए मीडियम आंच और इसमें डाल दीजिए तीन छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर और दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे मैं कश्मीरी डाल रही हूँ तो दो छोटे चाय के चम्मच डाल रही हूँ। अगर आपका स्पाइसी हो लाल मिर्ची का पाउडर तो कम डालिएगा, अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए। गरम मसाला आप आधा या एक छोटा चाय का चम्मच डाल सकते हो, मैंने सिर्फ वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच डाला है। चलिए बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सबसे पहले तो मैंने वन फोर्थ कप पानी है ना जिसमें टमाटर पीसा था उसी में डालकर मैंने चलाकर इसमें डाल दिया है, सो that अच्छे से और भुना जाएंगे ना। अच्छे से इसे फास्ट या मीडियम आंच पर भूनिए मसालों को। मैंने तकरीबन दो तीन मिनट भुना है और चूल्हा मीडियम पर ही था और जैसे आप देख सकते हैं नीचे लगने लगा है और यहाँ तेल छूट चुका है। तो ये तकरीबन मैंने लिया है चना बोटी करके आधा किलो चिकन है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितार के मैंने साइड पर रखा रखा था, ये डाल दीजिए। चना बोटी ज़रूर कराइएगा इस चिकन को। मैंने थाई पोर्शन लिया, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चूल्हा मीडियम आंच पर इसे बार बार चलाते हुए तकरीबन सात से आठ मिनट तक पका लीजिए, भून लीजिए।
बार बार चलाते रहिएगा कि नीचे लगे ना ना, क्योंकि हम बिना पानी डाले भून रहे हैं। अगर आपको ऐसा लगे हल्का सा ज़रूरत, मुझे तो नहीं लगी, आप चाहें एक दो टेबलस्पून जितना पानी डालकर फिर भून सकते हैं। चूल्हा मीडियम पर ही है। मैंने ये आठ मिनट के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था, तो अच्छे से जो चिकन है वो मसाले में भुना गई है। यहाँ पर अब मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ कप दही। दही रूम टेम्परेचर पे है और ना ही ये खट्टी है और ना ही मीठी है। बाज़ार की जो नॉर्मल दही आती है मैंने वो रूम टेम्परेचर पे लेके डाली है। चूल्हा मीडियम पर है, उसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए दही के साथ भी तकरीबन दो तीन मिनट तक। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। बार बार चलाते रहिएगा दही के साथ, नहीं तो दही कर्ल अप होने के चांसेस होते हैं। जब आप देखें कि तेल छूट चुका है और दही भून चुकी है तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ थ्री फोर्थ कप जितना पानी और इसे डालकर एक बार चला लीजिए और इसमें हल्का उबाल आ जाए तो स्लो आंच कर दीजिए चूल्हे को और ढककर तकरीबन पंद्रह सत्रह मिनट तक पकने दीजिए या तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं गल जाती। अच्छा, मेरी पतीली जो है वो नॉन स्टिक नहीं है, तो मैंने बीच में ये पंद्रह सोलह मिनट के अंदर तीन चार बार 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 चलाया है और फिर दम पर वापस रहने दिया है। आपकी भी ऐसी ही हो, पतीली मोटी ना हो और पतली हो और नॉन स्टिक ना हो तो आप उसे बीच में तीन चार बार चला लीजिएगा। हाँ, तकरीबन सोलह सत्रह मिनट हो चुके हैं और मैंने चिकन बीच में देखी थी तो हो चुकी है। मैंने टेस्ट भी किया, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ एक मिर्ची को इस तरीके से बारीक काट कर डाल दीजिए, खूब सारी बाटी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए। अब इस समय आप ना चाहें तो आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर और डाल सकते हैं और आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर और डाल सकते हैं, बट मैंने दोनों नहीं डाला है। आप वो दोनों डालकर चलाकर स्लो आंच पर फिर से एक दो मिनट तक दम पर पकने दीजिएगा। बट मैंने नहीं डाला है क्योंकि मुझे बहुत ही अच्छा स्वाद लगा तो मैंने डिस्टर्ब करना <laughs> ज़रूरी नहीं समझा। अब वो जो सल्ली थी वेफर उसके साथ मैं इसे सर्व करूंगी। तो सबसे पहले गर्मा गर्म इसे एक प्याले में निकालें इस तरीके से। इसके ऊपर थोड़ी सी मैं और हरी मिर्चियाँ डाल रही हूँ इस तरीके से प्रेजेंटेशन के लिए। और ये जो सल्ली वेफर है जिसके वजह से इसका नाम पड़ा है सल्ली बोटी, वो ऊपर डाल दीजिए। थोड़ी सी कोथमीर बारीक कटी हुई फिर से डाल दीजिए और इसे गर्मा गर्म रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कीजिए। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है आपके लिए, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। mutton salli boti भी मैंने मेरे चैनल पर बनाकर अपलोड की है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप चेक कर लीजिएगा। हरी मिर्च और स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।